नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं MP board class ninth NCERT science कक्षा नौवीं में विज्ञान से आज का हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है आर्कमिडीज के सिद्धांत से आप क्या समझते हो? काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा परीक्षा में। आर्किमिडीज के सिद्धांत से क्या समझते हो? तो आइए इसका उत्तर देखते हैं हम। तो आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या होता है? तो आर्किमिडीज का सिद्धांत होता है जब किसी वस्तु को आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से किसी तरल में डुबोया जाता है। क्या बताया है? जब किसी वस्तु को आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से किसी तरल में डुबोया जाता है तो उस वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है। जैसा कि आपने देखा होगा, पानी में मतलब पानी भरा हुआ है, उसमें किसी भी वस्तु को हम या तो पूरी तरीके से अंदर डाल देते हैं या फिर थोड़ा सा डालते हैं, तो क्या होता है, उस वस्तु, वो वस्तु ऊपर आने की कोशिश करती है। अब वो ऊपर आने की कोशिश क्यों करती है? तो वो ऊपर आने की कोशिश इसलिए करती है क्योंकि उसके ऊपर ऊपर मतलब एक बल कार्य कर रहा होता है। जैसे ये पेन अगर पानी में डालेंगे तो ये ऊपर आने की कोशिश करेगा, बिकॉज यहाँ पे एक फोर्स कार्य कर रहा है ना, बल लग रहा है, ठीक है, जिसके कारण उस वस्तु के वजन अथवा भार में, ठीक है, या तो आप वजन लिखिए, भार लिखिए, भार में क्या हो जाता है, कमी आ जाती है, ठीक है, जिसके कारण जो वस्तु पानी में डाली जाती है उस वस्तु के भार में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। सिंपल सी लैंग्वेज में आंसर है, जब किसी वस्तु को आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से किसी तरल में डुबाया जाता है तो उस वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है, जिसके कारण उस वस्तु के वजन या भार में कमी आ जाती है, ठीक। भार में यह कमी उस वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होती है। क्या बताया, भार में जो कमी आती है वो उसी वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के, वो वस्तु जब पानी में जाएगी तो जो जितना एरिया वो, जैसे इतना इतना एरिया इसने पानी का कवर किया है, ठीक है, तो जो भार में कमी होगी वो उस वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होती है। तो जितना ये हटाएगी ना, जितना पानी इसने हटाया है उस पानी का जो भी भार होगा वो उस हटाए गए भार के बराबर होगा, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है आपको क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा, और अगर फिर भी कोई समस्या है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिए, ठीक है गाइस। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.